एक क्वेश्चन आता है introduce yourself, give your introduction, introduce yourself. ये जनरली स्टेट सिविल सर्विसेज में नॉर्मली पूछ लेते हैं कि अपने आप को इंट्रोड्यूस कीजिए, राइट। देखो इसको पूछने का जो मतलब होता है सिविल सर्विसेज में अलग होता है, कॉर्पोरेट सेक्टर में अलग होता है। ये क्वेश्चन डिफरेंट जगह पे पूछा जाता है। ये देखो सिविल सर्विसेज के अंदर जब ये क्वेश्चन पूछा जाता है then the aim is basically to check कि वेदर एक जो बच्चा है ये सेल्फ सेंटर्ड तो नहीं है ज्यादा बहुत, whether he acknowledges the contribution of others in his life. देखो एक है कि मैं अपनी आइडेंटिटी अब सेल्फ सेंटर्ड हूं, मैं मैं सिर्फ अपनी अपनी बात करूं, मेरा नाम ये, मैंने ये एजुकेशन करी है, मैंने ये अचीवमेंट करी है, मेरी ये एस्पिरेशंस हैं, मेरी ये हॉबीज हैं, मेरी ये स्ट्रेंथ्स हैं, मेरी ये वीकनेसेस हैं, मैं ये बनना चाहता हूँ, मैं ये कर दूंगा, तो मैं बहुत ज्यादा है, है ना। वेदर आपके अंदर मैं कितना है, है ना, मैं मैं बहुत ज्यादा है। तो सिविल सर्विसेज में हमेशा सेल्फ हम रखते हैं, लेकिन we also acknowledge the contribution of others while introducing ourself. तो आप ये कहोगे कि आपका नाम ये है, है ना, आपने ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन करी है, ठीक है ना, राइट। उसके बाद you will tell something about, पहले अपने बारे में नाम और एजुकेशन बताओगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जब बताओगे तो कॉलेज का नाम जरूर लेना अपनी, या यूनिवर्सिटी का नाम जरूर लेना है। वो एक नॉलेज एक्नॉलेजमेंट है कि आप अपने अल्मा माटर को रिस्पेक्ट कर रहे हो, ठीक है, नंबर एक। नंबर दो पे आएगी फिर फैमिली, अपने फैमिली के बारे में बताना कि my parents, my father is this and my mother is this, ठीक है, फैमिली के बारे में जरूर बताना है। फिर आपको अपनी प्लेस के बारे में बताना है थर्ड लेवल पे कि आप कहाँ से आते हो, you are from Mohali, you are from Chandigarh, you are from Karnal, you are from Panipat, you are from Jalandhar, right, from where you are, sir I come from this this place, है ना। वो एक्नॉलेजमेंट है कि आप अपनी जो जमीन है, अपनी प्लेस है, उसको भी एक्नॉलेज कर रहे हो, है ना। उसके बाद अगर वो आगे, उसके बाद जाके then you can tell about your aspirations कि क्या चाहते हो आप जिंदगी से, क्या आपकी स्ट्रेंथ्स हैं, है ना, उसके बारे में थोड़ा सा आप बता सकते हो एंड में अगर टाइम मिले। अदरवाइज तो जनरली क्या होता है, ये बोलोगे, ये बोलोगे, ये बोलोगे, आंसर खत्म। तो अच्छा सा इंट्रोडक्शन तैयार करना है जिसमें आपकी सारी चीजें मेंशन्ड हों, सिर्फ मैं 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 ना हो। वहां पे कोई अपना ये नहीं है कि अपना कलर बताओ, आप वेट बताने लग जाओ, हाइट बताने लग जाओ, उम्र बताने लग जाओ, नो। यहाँ पे इंट्रोड्यूस योरसेल्फ का मतलब होता है they are not bent upon knowing your vital statistics, right. उनको सिर्फ आपके आइडेंटिटी के बारे में जाननी uh, जानने की इच्छा होती है कि आप आप अपने आप को कैसे पहचानते हो। तो पहचान सिर्फ आपकी अपनी अचीवमेंट से नहीं है, और आपकी अपनी अचीवमेंट अपनी नहीं है, it it has to be attributed to others also, है ना। वो कहते हैं कि अगर कोई सिविल सर्वेंट सिर्फ बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड होता है तो वो जॉब में जाके भी गड़बड़ करेगा, है ना, वो भी जॉब में जाके गड़बड़ कर सकता है वो। तो ये ध्यान रखना है आपको इंट्रोड्यूस योरसेल्फ में, it has to be practice properly. ये आपने लिख लीजिए अपने पास पॉइंटर की कैसे बोलोगे, तो जो मैं मॉक इंटरव्यू अगले हफ्ते लूंगा तो उसमें आपको ये बोल के दिखाना है मुझे।